Welcome to my YouTube channel. Good morning to all of you. I am ABHAY GUPTA, English teacher. आप लोगों को चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3 पहले ही वीडियो में पढ़ा दिया गया है। चैप्टर 4 भी पढ़ा चुके हैं पार्ट 1 और पार्ट 2 जो है इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो चैप्टर को पढ़ते जाएँगे और चैप्टर वीडियो से अच्छे से समझ में आ जाएगा आप लोगों को। और उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा telegram का, जहां से आप लोग PDF ले लेंगे तो उससे आप लोग को question answer briefly long answer जो है आप लोग कर सकते हैं। अगर आप लोग उससे telegram लिंक से PDF से अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं तो आप कहेंगे तो मैं क्वेश्चन आंसर के लिए भी वीडियो बना दूंगा। अब उसके लिए आप लोग हमें फीडबैक दीजिएगा, हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग telegram लिंक से क्वेश्चन आंसर कर पा रहे हैं तो अच्छा है, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर के लिए भी और ऑब्जेक्टिव सीरीज भी तुरंत चालू करूंगा, तो आप लोग बताएंगे तो मैं शुरू कर सकता हूं। तो कमेंट करके आप लोग बताइएगा। पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ चुके हैं, उसके बाद आगे हम लोग शुरू करेंगे और आगे शुरू करना था नो डाउट। तो नो डाउट से हम लोग पढ़ते हैं। No doubt this lack of maturity can be attributed to several factor. तो नो डाउट का मतलब है निसंदेह, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो निसंदेह, लैक मतलब कमी, निसंदेह यह कमी जो है बहुत तत्वों पर आधारित है, सेवरल फैक्टर पर आधारित है। The producer will tell you about that mysterious entity the mass which goes in the sort of sort of thing. The technician will blame the tool and the director will have much to say about the wonderful thing he had in mind but could not achieve because of condition. तो इसका अर्थ जानेंगे और हम लोग जो जो आपका मीनिंग है उसके बाद हम लोग जानते जाएंगे। मिस्टीरियस मीन्स होता है रहस्यमय, एंटिटी व्यक्तिगत अस्तित्व, मास मने बहुसंख्या, शॉर्ट ऑफ एक तरह का, टेक्नीशियन जो होता है एक तकनीक होता है, ब्लेम मीन्स आरोप लगाना, किसी पर ब्लेम लगाते हैं, डायरेक्टर तो आप लोग जानते हैं निर्देशक। तो इसका हिंदी जानेंगे हम लोग कि जो भी डायरेक्टर है वो क्या है, जवाब देते हैं कि हमें सबके बारे में सोचना पड़ता है, ठीक है। The producer will tell you about that mysterious entity which goes in the from thing. तो क्या बोलते हैं, डायरेक्टर जो होते हैं हमें सबके बारे में सोचना पड़ता है। टेक्नीशियन औजार पर आरोप लगाते हैं और ये सब करने के बाद टेक्नीशियन औजार कहने का क्या मतलब है। प्रायः पहले के फिल्म में जब SATYAJITRAY बनाते थे तो उन समय के फिल्मों में हॉलीवुड बहुत आगे दिखाता है और बहुत सारे, अ, एनिमेशन का प्रयोग करता है कि 2050 में ऐसा होने वाला है, मार्स पे ये हो घटित होने वाले हैं, पानी नहीं मिलेगा तो हम लोग किस प्रकार जीवित करेंगे और क्या-क्या, मतलब बहुत सारा मूवी वगैरह में दिखाता है। तो बोलते हैं कि हम लोग पास टेक्नीशियन की कमी है, इसीलिए इसका आरोप लगाते हैं। निर्देशक डायरेक्टर जो होते हैं उनके मोह-, मन में बहुत कुछ रहता है, लेकिन वो परिस्थितियों से but could not achieve because of the condition, लेकिन वो परिस्थितियों से किसी कंडीशन से क्या होते हैं, अचीव वहाँ पर प्राप्त नहीं कर पाते हैं, वो उस चीज़ में बंधे रहते हैं। In India it would seems that the fundamental concept of a coherent dramatic pattern existing in time was generally misunderstood. Bharat में ऐसा लगता है कि कोई भी सिनेमा बनाने का व्यवस्थित तरीका जो है पहले हुआ करता था, यानी पहले इसका हुआ करता था व्यवस्थित तरीका, लेकिन अब जो है गलत तरीके से उसे समझा जाता है। ठीक है, यानी पहले का डायरेक्टर साहब का कहने का मतलब है कि पहले के फिल्मों में संस्कारिक रूप से दिखाया जाता था, सारे चीज़ें हुआ करते थे। अब ना जाने क्या-क्या मतलब बॉलीवुड फिल्म में जो भी होता है क्या-क्या गलत तरीकों से मतलब दिखाया जाता है, कोई भी चीज़ संस्कार नहीं सोचा जाता। प्रायः पहले के फिल्मों में आप देख सकते हैं कि जो भी एक्ट्रेस अभिनेत्रियां हुआ करती थी, साड़ी वगैरह जो कुछ में वो अब संस्कारिक मतलब भारतीय संस्कार के रूप में वर्णित होता है। लेकिन आज की जो एक्ट्रेस होती हैं तो उनमें क्या देखा जाता है, उनमें अलग-अलग ही ड्रेसों का उनके, आ, क्या होता है क्रियाकलाप का अलग-अलग ही चीज़ों को दिखाया जाता है, जो कि गलत तरीके से समझा जाता है। Often by a queer process of reasoning, movement was equated with action and action with melodrama. The analogy with music felt in our cause because Indian music is largely improvisational. Improvisational का कहने का मतलब है नाटक के द्वारा संगीत बनाना, ठीक है, और क्वीर कहने का मतलब है अजीब। तो इसका अर्थ समझेंगे।
ऑफ्टन कहने का मतलब है प्राय। प्राय क्या होता है कि अलग-अलग तरीकों से चलना फिरना, किसी कार्य को क्या किया गया है, जोड़ा गया है। और कार्य को भावनात्मक नाटक से हमारा संगीत जो है इसलिए असफल रहता है क्योंकि हम नाटक के साथ जोड़ देते हैं। नाटक के साथ जोड़ने का मतलब क्या है कि कोई भी नाटक जो होता है और जिस प्रकार उस समय परिस्थिति जब चलती है, ठीक उसी प्रकार उसी परिस्थिति के अनुसार वैसा ही सॉन्ग, वैसा ही गाना जो होता है हम लोग डाल देते हैं, जो कि हॉलीवुड मूवी वगैरह में प्रायः नहीं रहता, और हम लोग क्या करते हैं, डाल देते हैं तो नाटक के साथ जोड़ देते हैं, इसीलिए वो हमारा संगीत जो क्या होता है असफल रहता है। आगे जो है आपका इसके बाद ट्रू फॉल्स आता है कि the cinema command the respect accorded to any other form of creative expression, कि सिनेमा जो है क्या है, सारे जो भी अलग-अलग जो कि कला है उससे क्या करता है, ये ज़्यादा इज्जत रखता है, ज़्यादा कमांड अपने पास रखता है। तो ये बात सही है। फर्स्ट लाइन में हम लोग पढ़े कि सबसे ज़्यादा जो प्रोफेशनल जो चीज़ है वो सबसे और पेंटिंग, ड्रामा, पेंटिंग, आर्ट, इन चीज़ों से ज़्यादा इज्जत रखता है, अकॉर्डेड रिस्पेक्ट रखता है। कौन? सिनेमा। तो पहला आपका ट्रू है, पहला ट्रू है। और दूसरा जो क्या है, the cinema does not combine the cold logic of science. क्या बोलते हैं कि सिनेमा जो है क्या करता, कंबाइन नहीं करता, साइंस को नहीं जोड़ता है, जोड़ता है। तो ये फॉल्स लिखा गया, तो ये फॉल्स बोला गया है, ठीक है। Film production in India is quantitatively second only to Hollywood. तो बोला गया है फिल्म जो प्रोडक्शन होता है इंडिया में क्या यह संख्यात्मक रूप से सेकंड है, यानी हॉलीवुड के बाद ही आता है, तो ये सही है, यानी तीसरा आपका ट्रू है। चौथा है India has achieved what other countries have achieved. India ने जो प्राप्त किया क्या दूसरे कंट्री भी ने भी उतना प्राप्त किया है? नहीं, इंडिया जितना प्राप्त किया दूसरे कंट्री नहीं किया, दूसरा ज़्यादा हम लोगों से किया है। तो ये तथ्य जो है, स्टेटमेंट जो है फॉल्स है। Indian music is largely improvisational. तो आपको यहाँ पर लास्ट में बोला गया है कि Indian music is largely improvisational, तो इम्प्रोविजेशनल ये जो है ऐसे ही सही दिख रहा, तो ये आपका जो है ट्रू है। फिल इन द ब्लैंक्स में चलेंगे तो आप लोग पढ़ लिए होंगे अच्छे से और खोजेंगे तो ये मिल जाएगा, लेकिन आपकी आसानी से लिए हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से बताएंगे। By the twenties it had reach of big business, तो इसमें द स्टेटस भराएगा, यानी the S T A S S T A T U S. Why were our film not shown, हमारी जो फिल्म है नहीं दिखती, कहाँ नहीं दिखती? एब्रॉड, यानी विदेश में नहीं दिखती।
द टेक्नीशियन, थर्ड प्रश्न, द टेक्नीशियन विल खाली स्थान ब्लैंक डॉट द टूल्स। क्या क्या करते हैं टेक्नीशियन? ब्लेम करते हैं औजारों के प्रति, यानी थर्ड में blame. The first feature was shot in, पहली जो फीचर फिल्म है वो क्या किस कब शॉट की गई? 1913 में। अब दोस्तों बहुत सारे अभी भी इसमें आपके एक्सप्लेनेशन में बाकी है, अभी मैंने सिर्फ आप बताया, तो आप लोग अगर कहेंगे तो मैं कमेंट करके बताइएगा, तो आपका इसका मैं, अ, अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें सिर्फ प्रश्न उत्तर क्वेश्चन आंसर होंगे। अ, अन्यथा मैं इसका telegram पर पहले से ही PDF मतलब आप लोग को दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड करके कर सकते हैं। अगर आप लोगों को प्रश्न उत्तर ऐसे ही समझना होगा तो आप लोग कमेंट में बोलिएगा, मैं आप लोग को ज़रूर समझा दूंगा। मैं चैप्टर को आगे बढ़ता हूं ताकि चैप्टर जो है आपका चले, नहीं तो बहुत ही लंबा ये चैप्टर जो है आपका चलते जाएगा और वीडियो जो है बहुत ही बढ़ता जाएगा। आगे है almost every passing phase of the American cinema has had its repercussion on the Indian films. ठीक है, तो इसके कहने का मतलब क्या है कि हमारा जो ऑलमोस्ट एवरी पासिंग, सबसे पहले हम लोग इसका अर्थ जान जाएंगे। तो इसमें सबसे फेजेज यानी चरण, फेज मीन्स चरण, और रिप्स-, रिस्क्रिप्शन का मतलब है असर या प्रभाव। तो इतना का अर्थ जानेंगे कि हमेशा, ऑलमोस्ट हमेशा अमेरिकी फिल्मों का असर भारत पर पड़ता है। ठीक है, stories have been written based on Hollywood successes and the cliches preserved with care, even where the story have been a generally India Indian one, the background music has revealed an irrepressible penchant for the jazz idiom. यानी इसका जो आपका अर्थ है कि हॉलीवुड पर क्या होती है, बहुत आधारित फिल्में बनती हैं। यानी हॉलीवुड पे आधारित हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारी फिल्मों को हम लोग बनाते हैं उसी पर, और उनके जितने भी चीज़ रहते हैं या जितने भी उनमें तथ्य रहते हैं उस तथ्य को ठीक से रखा भी गया है, उसमें अच्छा ही दिखाया जाता है जो भी तथ्य अभी समाज में चल रहा। और कभी अगर कहानी भारतीय भी होती है, कोई कहानी अगर भारतीय होती है तो उसके पीछे संगीत से वो असर दिखता।
It should be realized that the average American film is a bad model, if only because it depicts a way of life so utterly at variance with her own, our own. ये एहसास होना चाहिए कि औसतन अमेरिकी फिल्में क्या होती हैं, एक ख़राब उदाहरण है, क्योंकि हमारे जो भारत में जो क्या होता है, भारतीय संस्कार बहुत ही इन चीज़ों से जितने वो लोग चलन में आगे रहते हैं, वेस्ट कंट्री में वेस्ट फैशन वेस्टर्न कल्चर होता है, उन कल्चर को हम लोग प्रायः नहीं करते हैं, लेकिन धीरे धीरे हम लोग वेस्टर्न कल्चर में जा रहे हैं। तो वेस्टर्न कल्चर में नहीं जानते तो क्या, इसलिए माना गया है कि अमेरिकी फिल्में क्या है, खराब उदाहरण है, क्योंकि इसकी कहानी हमसे बहुत अलग होते हैं। ठीक है, इसकी कहानी जो होती है हम लोग की बहुत अलग होती है। Moreover the high technical polish which is the hallmark of the standard Hollywood product would be impossible to achieve under existing Indian condition. What the Indian cinema need today is not more gloss but more imagination, more integrity and a more intelligent appreciation of the limitation of the medium. यहाँ से बोला गया है कि भारत के तत्कालीन जो भी चीज़ें हैं, जो हाल है, बहुत ही क्या है, मुश्किल है। आज भारतीय सिनेमा को सिर्फ चमक धमक नहीं चाहिए। सिर्फ चमक धमक कहने का मतलब है कि बहुत सारे जो चीज़ हैं, क्या करते हैं हम लोग, ऐसे जो चीज़ें दिखाते हैं जो बहुत लोगों को देखने की इच्छा होती है, लेकिन संस्कार के विरुद्ध रहती है। तो चमक धमक चीज़ें नहीं चाहिए, लेकिन बेहतर कल्पना, बेहतर एकता और बुद्धि वाला सोच जो भाषा के घेराव को रोके, जो भाषा के घेराव नहीं समझे कि हिंदी है ऐसा है वैसा नहीं, जो अच्छा सोच हो, अच्छा चीज़ दिखाया जाए ताकि सभी लोग देखें। After all we do possesses the primary tool of filmmaking, the complaint of the technician, notwithstanding mechanical devices such as the crane shot and the process shot are useful. ठीक है, इसका हम लोग अर्थ जानेंगे कि आफ्टर ऑल, आखिर हमारे पास फिल्में बनाने का प्राथमिक औजार है, प्राइमरी टूल है। द कंप्लेंट ऑफ टेक्नीशियन, ये क्या है, तकनीकी समा-, समस्याएं जो हैं क्या है, जायज़ है, पर ऐसा नहीं है कि उसके बगैर क्या होगा, काम नहीं होगा। ठीक है, काम नहीं चलेगा, काम नहीं चलेगा। कई जगहों पर अपनी बुद्धि से हम इस्तेमाल करते भी हैं। ठीक है, और उसके बाद what our cinema needs about everything else a style and idiom, a sort of iconography of cinema which would be uniquely and recognizably Indian. और आज हमारे सिनेमा को क्या ज़रूरत है, ऐसे माध्यम की ज़रूरत है जिससे हमारा सिनेमा पूर्णतः क्या रहे, भारतीय रहे।
The majority of our films are repeatedly replete with such visual dissonance, but the truly Indian films should steer clear of such inconsistencies and look for its material in the more basic aspect of Indian life, where habit and speech, dress, manner, background and foreground blend into a harmonious whole. यहाँ पर दो आपके जो ऐसे इसके क्या है मीनिंग है जो कि जानना बेहद ही क्या है ज़रूरी है। तो सबसे पहले आता है आपका, अ, इसमें बहुत सारा है, जैसे कि मेजोरिटी, मेजोरिटी जो होता है आपका बहुत ही आइकॉनग्राफी हम लोग पढ़े तो आइकॉनग्राफी जो होता है क्या होता है, प्रतिमा विज्ञान होता है। अब इसमें आया आपका, अ, ए, रेप्लेट, रिप्लेट, रिप्लेट मीन्स भरा हुआ, और डिजोनेंसेस यानी धुनों का जोड़, धुनों का जैसे हम लोग क्या करते हैं एक दूसरे धुन से मिलाते हैं। फिर आगे है इनको शीटेनिस यानी बीस संगतियाँ, यानी ऐसे संगतियाँ जो कि मेल नहीं करती होंगी। एक काम करते हैं, आपका जितना भी वर्ड मीनिंग है मैं वर्ड मीनिंग का एक चार्ट कर दूंगा जिससे आप लोग अच्छे से जान सकते हैं। तो इसका हम लोग अर्थ समझेंगे कि हमारी ज़्यादातर फिल्में क्या होती हैं, अलग-अलग धुनों के संगीत से भरी हुई हैं, अलग-अलग धुनों से बनती हुई हैं, लेकिन उनकी सच्ची भारतीय फिल्मों की, भारतीय की सच्ची ज़िंदगी, सच्चा रहन सहन और उनके बातचीत का तरीका जो होता है सही तरीकों से मिलकर दिखना चाहिए। It is only in drastic simplification of a style and content that hope for Indian cinema resides. At present, it would appear that nearly all the prevailing practices go against such a simplification. तो it is only a drastic, drastic simplification. तो ड्रास्टिक कहने का मतलब है भयानक, सिंप्लीफिकेशन, ड्रास्टिक सिंप्लीफिकेशन, कंटेंट विषय सूची, और रिसाइड कहने का अर्थ है रहना। ठीक है, तो इसका हम लोग पूरे का अर्थ जानेंगे कि हमें पूर्णतः साधारण होना होगा, यानी सिंप्लीफिकेशन साधारण होना होगा, और इसी से भारतीय फिल्म की क्या होंगी, छाप होंगी। छाप कहने का मतलब है कि कहीं दूसरे जगह इसकी नाम होगी, उसकी छाप पड़ जाएगी। आज ऐसा लगता है कि सब कुछ क्या हो रहा है, इसके अगेंस्ट हो रहा है, इसके विरुद्ध हो रहा है, इसके विपरीत हो रहा है। ठीक है, starting a production without adequate planning, sometime even without a shooting script, penchant for convolution of a plot and counterplot rather than the strong, simple, unidirectional narrative The practice of sandwiching musical number in the most unlikely situation, the habit of sounding, shooting, sorry, shooting endure in a country which is all landscape and a time when all the countries are turning to the documentary for inspiration, all these stand in the way of evolution of a distinctive style. थोड़े से मीनिंग इस सब के जान लेंगे तो अच्छे से हम लोग को समझ में आएगा। तो सबसे पहले है स्टार्टिंग यानी शुरुआत। प्रोडक्शन आपका जो होता है वो क्या होता है, प्रोडक्शन मीन्स जो हम लोग क्या करते हैं, बनाते हैं, उत्पादन उसका यानी बन रहा। स्क्रिप्ट जो होता है पटकथा, एडिक्यूट माने पर्याप्त, और कॉन कोनावोल्यूश मीन्स होता है मोड़ो, ठीक है। अनडायरेक्शनल मीन्स एक ही दिशा में, नैरेटिव बोलने योग्य। सैंडविचिंग कहने का मतलब है दो के बीच में डालना, या दो के बीच में डालने का मतलब अर्थ है कि दो के बीच में डालेंगे तो उसको दबाएंगे, दबता हुआ। अनलाइकली मतलब किसी धुन के, बिना धुन के। तो बिना ये था पूरा एक ही लाइन में था, तो इसीलिए इसको एक साथ पढ़ें और एक साथ ही अर्थ जानेंगे कि बिना सही, इसको विदाउट यानी बिना सही प्लानिंग के परियोजना का शुरू हम लोग को क्या करना है, शुरू करना है। कभी बिना कहानी के ही आगे बढ़ना, कभी कुछ प्लॉट जो होता है मतलब क्या करते हैं, एक प्लॉट दूसरे प्लॉट से सम्मिलित नहीं होता है तो एक प्लॉट दूसरे प्लॉट से पलट देते हैं। कभी बिना निर्देशन के कहानी सुनाना, संगीत को जोड़ना तोड़ना, घर के अंदर जितनी भी सारी शूटिंग होती है, घर के अंदर के कहने का मतलब है इंडिया में, इंडिया में कहीं भी शूटिंग वगैरह होती है और हम लोग दूसरे देश में नहीं जाते, दूसरे देश की शूटिंग नहीं कर पाते पहले के दिनों। और दूसरे देश जब प्रेरणा के लिए डॉक्यूमेंट्री देख रहे हैं तो इन सब के कारण एक अलग पहचान नहीं बन पाता हम लोग का। There have been rare glimpse of an enlightened approach in a handful to recent film. IPTA Dharti Ke Lal is an instance of a strong simple thing put over with style, honesty and technical competence. Shankar Kalpana an inimitable and highly visual experience shows a grasp of filmic movement and a respect for tradition. ठीक है, ग्लिम्स मीन्स झलक, ठीक है, इसके बारे में जानेंगे कि there have been, ये किसी विकास का क्या होता है, ग्लिम्स यानी झलक कुछ फिल्मों में दिखता है। आईपीटीए का धरती के लाल जो है एक मूवी का नाम है, एक उदाहरण है। इसमें स्टाइल, ईमानदारी और तकनीक का वर्णन किया गया है, तकनीक का इसमें सारा प्रयोग किया गया है। ठीक, शंकर की कल्पना एक व्यक्ति के अनुभव को दिखाती है इस मूवी में, और ये संस्कृति को क्या करती है, इज्जत देती है।
The raw material of the cinema is life itself. It is incredible that a country which has inspired so much painting, music and poetry should fail to move the filmmaker. He has only to keep his eyes open and his ear, let him do so. Cinema का रॉ मटेरियल, रॉ मतलब कच्चा, सिनेमा का कच्चा माल जो क्या है, जीवन ही है। और ये एक ऐसा है कि जिस देश में एक से एक पेंटर, कवि और कलाकार हैं, वो फिल्म बनाने वाले को नहीं ला पा रही है। उसे बस अपना आँख और कान खुले रखना है, उसे ये करने दो। यानी दूसरे को हम लोग क्या करते हैं, करने देते हैं, अपने अंदर की कला, अपने अंदर के डायरेक्शन, अपने अंदर के स्टोरी राइटर को इस चीज़ों को नहीं जगा पाते हैं। और इस कारण क्या हो रहा है, सिनेमा जगत में कोई बदलाव नहीं हो पा रहा। तो ये आपका जो फिल इन द ब्लैंक्स है, ये आप लोग कर सकते हैं बुक में करने के बाद। अगर आप लोग नहीं करेंगे तो मैं इसका telegram में PDF के रूप में दे दिया हूँ। आप लोग PDF जो है telegram का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में होगा, आप लोग वहाँ जाइए और चैनल से जुड़ जाइए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, क्योंकि आप लोग का ऑन द डिमांड जो कुछ भी आप लोग करते रहेंगे, बताते रहेंगे, तो वैसे मैं सारा का वीडियो बनाते जाऊंगा और आप लोगों को धीरे-धीरे अपलोड करते हुए मैं सारे चैप्टर सिलेबस को कंप्लीट कराते जाऊंगा। माय डियर स्टूडेंट, तो ऐसे ही आप लोग मुझे ऐसे ही बस कमेंट करके बताते जाइए किस चीज़ का वीडियो चाहिए, मैं आपको ऐसे ही वीडियो को बनाते जाऊंगा। Thank you once again and good night.